नमस्कार दोस्तों, आज की इस Video में हम आपको सेब में वॉलनट स्टेज यानी अखरोट के आकार के दाने पर की जाने वाली स्प्रे के विषय में विस्तारपूर्वक जानकारी प्रदान करेंगे। साथ ही हम आपको यह भी बताएंगे कि वॉलनट साइज या fruit development की स्टेज पे आप अच्छी fruit quality बनाने तथा ड्रॉपिंग को कम करने हेतु कौन सी माइक्रोन्यूट्रिएंट या टॉनिक की स्प्रे कर सकते हैं। तो इस Video को कृपया अंत तक ज़रूर देखें। परंतु इन सब से पहले अगर आप हमारे चैनल iGrow Apple पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इस चैनल पर आपको केवल बागवानी से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियां प्रदान की जाती है। वॉलनट स्टेज पे मुख्यतः scab, Alternaria Leaf Spots या Blight या Premature leaf fall एवं Mites की रोकथाम के लिए स्प्रे की जाती है। तो सबसे पहले बात करते हैं फंगल डिजीजेस यानी Scab, Alternaria Leaf Spots या Blight इत्यादि की रोकथाम के लिए की जाने वाली fungicides की स्प्रे के बारे में। बात करें Scab की, तो Scab की बीमारी की रोकथाम के लिए आप माइक्लोब्यूटानिल, मैनकोजेब, प्रोपिनेब या Dodine में से किसी एक Fungicide की स्प्रे कर सकते हैं। बताए गए fungicides में से माइक्लोब्यूटानिल और Dodine systemic fungicides हैं जो पौधे में सीधे एब्जॉर्ब हो जाते हैं और इनका असर थोड़ा लेट होता है, जबकि मैनकोजेब तथा प्रोपिनेब Contact fungicides हैं जो डायरेक्टली फंगस के संपर्क में आकर असर करते हैं और इनका प्रभाव भी बीमारी पर काफ़ी जल्दी होता है। अगर मात्रा की बात की जाए तो 200 लीटर पानी के ड्रम में आप 80 ग्राम माइक्लोब्यूटानिल या 600 ग्राम मैनकोजेब या फिर 600 ग्राम प्रोपिनेब और या फिर 150 ग्राम Dodine का घोल बनाकर Scab की रोकथाम के लिए स्प्रे कर सकते हैं। माइक्लोब्यूटानिल आपको बाज़ार में सिस्थेन या बून बून या इंडेक्स या ग्रेपल इत्यादि के नाम से मिल जाता है। मैनकोजेब बाज़ार में इंडोफिल एम पैंतालीस या डाइथेन एम पैंतालीस आदि के नाम से उपलब्ध है। इसके अलावा प्रोपिनेब आपको एंट्राकॉल या आरुष या स्केल 70% डब्ल्यू पी के नाम से मिल जाता है और Dodine बाज़ार में सुपरस्टार या सेलेट या हिमडिन या तोहफा या नूर के नाम से उपलब्ध है। इन दवाइयों में से आपको केवल किसी एक ही दवाई की स्प्रे करनी है, परंतु ध्यान रहे कि यदि 30 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान तथा स्लो ड्राइंग कंडीशंस हो तो Dodine की स्प्रे ना करें। यह तो बात थी Scab की रोकथाम की। Scab के अलावा वॉलनट साइज स्टेज पे Alternaria Leaf Spot या Blight या Premature leaf fall जैसी बीमारियों का खतरा भी होता है और बागवान इनकी रोकथाम के लिए मेटीरैम 55% प्लस पायरोक्लोस्ट्रोबिन 5% डब्ल्यू जी की 300 ग्राम की मात्रा का 200 लीटर पानी में घोल बनाकर पौधे पर छिड़काव कर सकते हैं। यह दवाई आपको बाज़ार में कैब्रियोटॉप या क्लच इत्यादि के नाम से मिल जाती है। इन सब बीमारियों के अलावा वॉलनट साइज स्टेज पे आप Mites की रोकथाम के लिए फेनाज़ाक्वीन या प्रोपेजाइट या एचएमओ यानी हॉर्टिकल्चर मिनरल ऑयल की स्प्रे भी कर सकते हैं। बात करें मात्रा की तो 200 लीटर पानी के ड्रम में आप 50 ml फेनाजोक्विन या 200 मिलीलीटर प्रोपाजाइट या फिर एचएमओ की 2 लीटर की मात्रा लेकर बने घोल का पौधों पर छिड़काव कर Mites की रोकथाम कर सकते हैं। फेनाजोक्विन बाजार में मेजिस्टर या मेजेस्टिक के नाम से तथा प्रोपाजाइट ओमाइट या सिम्बा आदि के नाम से उपलब्ध है। अब बात करते हैं वॉलनट साइज या यूँ कहें फ्रूट डेवलपमेंट की स्टेज पे आप कौन सी माइक्रोन्यूट्रिएंट या टॉनिक की स्प्रे कर सकते हैं। तो हमारे हिसाब से बायोजाइम आपके लिए एक अच्छा विकल्प हो सकता है। बायोजाइम सीवीड एक्सट्रैक्ट से तैयार होता है और यह क्वालिटी फ्रूट तैयार करने में एक अच्छे टॉनिक की तरह काम करता है। यह अच्छी फ्रूट सेटिंग, कलर, वेट और साइज़ को इम्प्रूव करने में भी काफ़ी मदद करता है। बाकी आप अपने हिसाब से किसी भी टॉनिक की स्प्रे कर सकते हैं। दोस्तों, यह थी वॉलनट स्टेज के दौरान सेब में की जाने वाली स्प्रे के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपने सवाल एवं विचार कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमारे साथ ज़रूर साझा करें। धन्यवाद।